तो गाइस तीसरा ऑब्जर्वेशन ये था रदरफोर्ड का कि जैसे ही उन्होंने बोला कि आप इमेजिन करो आप एक रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हो और आपके सामने टेबल पर एक टिश्यू पेपर पड़ा है। अब आप लोग जानते हो टिश्यू पेपर कितना पतला होता है, वो टिश्यू पेपर चार पांच फोल्ड्स में आता है। जब आप उसको पूरी अनफोल्डिंग कर दोगे, पूरा उसको खोल लोगे, तो इतना बारीक सा पेपर होता है वो। तो उनका ये कहना था कि मैं एक रेस्टोरेंट में खाना खा रहा हूँ और अचानक मेरे सामने एक मेरा दुश्मन आ गया और उसने मेरे पे गोली चला दी, धिचके आया हूँ। तो मैंने खुद को बचाने के लिए कुछ नहीं समझ में आया, तो मैंने टिश्यू पेपर खोला और उधर टिश्यू पेपर अड़ा के खड़ा हो गया। तो गोली आई, टिश्यू पेपर से टकराई और जाकर उसी इंसान को लग गई जिसने चलाई थी। खैर ये रजनीकांत के अलावा और कोई नहीं कर सकता, बट यहाँ पर एक्चुअली ऐसा हुआ। यहाँ पर क्या हुआ, रदरफोर्ड ने हमें बोला कि आउट ऑफ एवरी, अच्छा उन्होंने इस पर इस पर कैलकुलेशन भी करा, तो क्या था वो, आउट ऑफ एवरी ट्वेंटी थाउजेंड, हर बीस हजार पार्टिकल में से out of every twenty thousand particles one alpha particle, यानी सिर्फ एक अल्फा पार्टिकल ऐसा था that deviates, that deviates at one eighty degrees, जो वन एटी डिग्री पर डिविएट हो गया, दैट मीन्स वो आया, पार्टिकल आया, अल्फा पार्टिकल्स आए, इस गोल्ड फॉइल से टकराए और टकराने के बाद वो वन एटी डिग्री एंगल पे बेंट हुआ और तुरंत अपने रास्ते पर चला गया, अपने रास्ते पर चला गया। और यहां पर कहीं पर शायद लिड से टकराया होगा जिसकी वजह से उनको स्पॉट दिखा होगा मे बी। तो ये उनके तीन ऑब्जर्वेशंस थे। तो क्या आपको ये तीनों ऑब्जर्वेशन समझ में आए? क्या इन तीनों ऑब्जर्वेशंस के अंदर किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत तो नहीं प्यारे बच्चों? ठीक है, तो प्लीज जरा इतना नोट करो, ये डायग्राम रब करके हम उनके कंक्लूजन्स की तरफ बढ़ेंगे कि क्या कंक्लूजन्स उन्होंने निकाले। ठीक है, तो इतना पढ़ने के बाद, इतना समझने के बाद हमारे रदरफोर्ड अंकल ने फटाफट से कंक्लूजन देना स्टार्ट करा। उन्होंने बोला कि कहीं ना कहीं वो जो गोल्ड का एटम होगा प्यारे बच्चों, गोल्ड का एटम, क्योंकि most of the alpha particles passed through the straight line, इससे उन्होंने ये कंक्लूजन निकाला, ये कंक्लूजन निकाला उन्होंने कि most of the atom is empty, यानी एटम के अंदर जो भी जो भी पूरा जो एटम है इज एम्प्टी, यानी एटम के अंदर मोस्टली जो स्पेस होगी वो खाली होगी, यानी एटम के अंदर अधिकतर जो चीज होंगी वो खाली होगी। समझ में आ रही बात? या एटम खाली होगा ऐसा बोल सकते हैं, या most of the atom is empty. फिर उन्होंने क्या बोला, out of every two and, uh, two hundred alpha particle one alpha particle deviates from its path. तो उन्होंने बोला कि देखो अल्फा पार्टिकल्स पॉजिटिवली चार्ज्ड है, अल्फा पार्टिकल्स पॉजिटिवली चार्ज्ड है और इन पर प्लस टू चार्ज है, मतलब एक अल्फा पार्टिकल को, एक अल्फा पार्टिकल को कोई डिविएट कर दे, ये किसी छोटे मोटे इंसान की बात नहीं है, क्योंकि अल्फा पार्टिकल इतने बड़े पार्टिकल है कि वो पागल हाथी की तरह दौड़ते हैं, पागल हाथी की तरह तेजी से बहुत हाई स्पीड से भागते हैं। तो एक आध प्रोटॉन उसके रास्ते में आके उसको डिविएट कर दे, ये पॉसिबल नहीं है। क्या इलेक्ट्रॉन से टकरा के चले गए होंगे? नहीं, तो इलेक्ट्रॉन तो इनके लिए बिल्कुल चींटी या चूहे की बराबर है। जब एक बड़ी सी फील्ड में, एक बड़े खाली मैदान में जब हाथी पागलों की तरह भागते हैं सीधे, तो उनके रास्ते में अगर चूहा भी आ जाए तो उसको कुचलते हुए आगे बढ़ जाएंगे, लेकिन उससे रुकेंगे नहीं। तो ना तो एक अकेले प्रोटॉन के बस की बात है, ना एक अकेले इलेक्ट्रॉन की। तो रदरफोर्ड ने यहां पर दिमाग लगाया और बोला कि हो ना हो, at the centre of the atom, atom के सेंटर में, at the centre of the atom all the positive charge, all the positive charge, all the positive charge. अब पॉजिटिव चार्ज किसकी वजह से आता है प्यारे बच्चों? प्रोटॉन्स की वजह से। तो ऑल द पॉजिटिव चार्ज या all the protons are accumulated, क्या है वो? एक्यूमुलेटेड है, यानी कि कहीं ना कहीं एटम के बीचों बीच सारे के सारे प्रोटॉन्स कुछ इस प्रकार इकट्ठे हुए होंगे। मतलब गोल्ड का अगर लेट से एटॉमिक नंबर 97 है तो उस गोल्ड के जितने भी 97 प्रोटॉन्स होंगे वो सब इस न्यूक्लियस के अंदर इकट्ठे होंगे।
सर इससे क्या मतलब है? इससे यह मतलब है प्यारे बच्चों कि जैसे ही ये अल्फा पार्टिकल मूव करते हुए इस एटम के न्यूक्लियस के क्लोज आया होगा तो इस अल्फा पार्टिकल पे चार्ज कितना है? प्लस टू, लेकिन यहाँ न्यूक्लियस के अंदर प्लस नाइन्टी सेवन प्रोटॉन्स हैं। तो अब आप बताओ ये अगर हाथी है तो ये एक बड़ी सी लोहे की मजबूत दीवार है जो अंबुजा सीमेंट से बनी है। मतलब हाथी आएगा और दूर से देख लेगा कि बाप रे अंबुजा सीमेंट की दीवार, तो वो आएगा आएगा आएगा, बोलेगा टकराऊं नहीं टकराऊं, क्या करूं क्या करूं, निकल लो, साइड से रिपेल होके निकल जाएगा, because we know positive positive repel. ये अल्फा पार्टिकल आएगा आएगा और बाप रे दीवार निकल लो, तो इस तरीके से ये रिपेल करता हुआ निकल जाएगा। क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? तो ये इनका सेकंड ऑब्जर्वेशन था, और सेकंड ऑब्जर्वेशन के बेसिस पर इन्होंने क्या करा, कंक्लूजन निकाला। क्या ये चीज क्लियर हो गई? अब मैं इनका तीसरा कंक्लूजन यहां लिख रहा हूं, यहां लिख रहा हूं ब्लू मार्कर से। एक पार्टिकल अपनी 180 डिग्री पर बेंट होकर निकल गया। मतलब एक बात समझो, हाथी आया, दौड़ रहा है, पागलों की तरह दौड़ रहा है, एक अल्फा पार्टिकल आया, पागलों की तरह दौड़ रहा है और बोल रहा है मैं किसी के रोके नहीं रुकता, एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी तो मैं अपने आप की भी नहीं सुनता। आया और इससे टकरा गया। मतलब ये इतनी स्पीड में आया कि इसने रिपल्शन को भी मैटर नहीं करने दिया, आया और टकरा गया। अब क्या हुआ, टक्कर इतनी जोरदार हुई लेकिन इस दीवार पर कोई असर नहीं हुआ, उल्टा ये टकराया और इतना भयंकर इसको चक्कर आया कि ये अपने रास्ते पर वापस चला गया। 180 डिग्री पर ये बेंट होकर अपने रास्ते वापस भाग गया। मतलब ये आया, टकराया, सर घूमा, ऐसा पलटा और अपने रास्ते वापस चला गया। समझ गए बात को क्या हुआ? तो इस तीसरे कंक्लूजन, इस तीसरे ऑब्जर्वेशन का क्या मतलब है? मतलब एक बात तो पक्की है कि ये पॉजिटिव है। सो दिस सेंटर या this central point is also massive. Massive का मतलब क्या? बहुत ज्यादा मैसिव है, मतलब मास कूट कूट के भरा है। और आगे चल के हम लोग जानते हैं कि चैडविक ने डिस्कवरी की थी, उन्होंने क्या कहा था कि न्यूक्लियस नाम की एक चीज के अंदर इलेक्ट्रॉन्स, सॉरी प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स होते हैं। दैट मींस ये आगे ध्यान रखना, ये न्यूक्लियस की डिस्कवरी चैडविक के काम के पहले हो गई थी, तो चैडविक ने बाद में ये बताया, रदरफोर्ड ये नहीं बता पाए थे कि न्यूक्लियस मैसिव क्यों होता है। बस न्यूक्लियस मैसिव होता है ये उन्होंने बता दिया था, लेकिन क्यों ये नहीं बता पाए थे। तो अब ये चीज़ क्लियर हो गई कि मैसिव का मतलब न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स तो भरे हुए होते हैं, कूट कूट के हम लोग समझ गए, लेकिन न्यूट्रॉन्स भी होते हैं। तो इन दोनों का ही तो मास होता है एटम के अंदर, इलेक्ट्रॉन का तो कोई मास होता नहीं। तो ये मैसिव हो जाता है न्यूक्लियस, मतलब इतना ताकतवर हो जाता है, इतना भारी हो जाता है ये, पॉजिटिव चार्ज और भारी। तो वह हाथी आया, टकराया और टकरा के वापस चला गया। And therefore this is called as nuclei, या आप इसको न्यूक्लियस भी कह सकते हो। तो यहां पर फाइनली न्यूक्लियस टर्म रदरफोर्ड ने हमें दी, न्यूक्लियस की डिस्कवरी हमें रदरफोर्ड ने करके दी। और इसी के साथ उन्होंने एक बात और बोली, अपन फर्स्ट कंक्लूजन पे भी एक बार नजर मारते हैं कि बहुत सारे पार्टिकल्स अपने रास्ते पर स्ट्रेट चले गए। तो ये स्ट्रेट क्यों चले गए? क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रॉन्स इस तरीके से न्यूक्लियस के आसपास घूम रहे होंगे। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स इन अल्फा पार्टिकल्स के रास्ते में आए, तो इन इलेक्ट्रॉन्स को कुचलता हुआ, इन इलेक्ट्रॉन्स को कुचलता हुआ अल्फा पार्टिकल आगे बढ़ गया, क्योंकि हाथी के सामने थोड़ी सा चूहा या चींटी आ जाए तो की फर्क पैंदा है, वो उड़ाते हुए इसको आगे बढ़ जाएगा। तो guys this is the alpha particle scattering experiment, ये इसके ऑब्जर्वेशंस थे और ये इसका कंक्लूजन था। And this is called as Rutherford model of atom. तो इस rutherford model of atom को मैं और अच्छे तरीके से एक बार बना दूंगा, पर जरा आप लोग इतना पहले फटाफट से नोट कर लो, इतना नोट करो। चलो तो मैं अब यहां से ऑब्जर्वेशंस रब करता हूं। आई थिंक ऑब्जर्वेशंस आप लोगों ने देख लिए हैं, कंक्लूजन भी आप लोगों ने लिख ही लिया होगा वीडियो पॉज करके। तो अब जरा ये सब चीजें रब करके हम लोग finally Rutherford model of atom को समझने की कोशिश करते हैं, और रदरफोर्ड ने और क्या इंटरेस्टिंग बातें इसके बारे में बताई वो हम फाइनली डिस्कस करते हैं। तो रदरफोर्ड के हिसाब से एक एटम कुछ इस प्रकार दिखता होगा कि एटम के सेंटर के अंदर यानी न्यूक्लियस के अंदर सारा का सारा पॉजिटिव चार्ज, उस एटम में जितना पॉजिटिव चार्ज है वो सब कुछ इस तरीके से भरा हुआ होगा। तो ये आपका एक न्यूक्लियस बन गया जिसके अंदर दुनिया का मतलब उस एटम का सारा पॉजिटिव चार्ज भरा हुआ है, और इसको उन्होंने क्या नाम दे दिया, न्यूक्लियस।
रदरफोर्ड ने एक इंपॉर्टेंट बात बताई that size of an atom, एक एटम का average size is approximately ten to the power minus ten metres. लेकिन इस एटम के साइज के मुकाबले अगर हम न्यूक्लियस के साइज की बात करें so that is ten to the power minus fifteen metres. और इस चीज को उन्होंने इस तरीके से एक्सप्लेन किया कि एक बड़ा सा फुटबॉल का ग्राउंड है, एक बड़ा सा फुटबॉल का ग्राउंड है और उस फुटबॉल के ग्राउंड के बीचों बीच एक फुटबॉल रखी हुई है। कुछ इस तरीके से एटॉमिक साइज और न्यूक्लियस साइज के बीच में फर्क होता है। ये रदरफोर्ड के ही वर्ड्स थे। उन्होंने क्या कहा था, इमेजिन आप इसको ऐसा कर सकते हो कि एक बड़े से फुटबॉल के गोल स्टेडियम में फुटबॉल को आपने बीचों बीच रखा है या क्रिकेट की बॉल को आपने बीचों बीच रखा हुआ है। तो इनका ये कहना था न्यूक्लियस कुछ ऐसा होता है और इलेक्ट्रॉन्स इस प्रकार randomly, I repeat this term, random तरीके से रैंडमली इस न्यूक्लियस के आसपास घूम रहे होंगे। जिस प्रकार सोलर सिस्टम में सन के आसपास प्लैनेट्स घूम रहे हैं, ठीक उसी तरह यहां पर भी न्यूक्लियस के आसपास इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे होंगे। क्या ये बात समझ में आ रही है आप लोगों को? क्या इसके अंदर किसी भी तरीके की कोई दिक्कत? And this model of atom was given by Rutherford. क्या ये चीज क्लियर हो रही है? ये पॉइंट बहुत अच्छा था, बहुत ज्यादा मेहनत की गई इस काम को करने में। This was a very difficult task, लेकिन इसको रदरफोर्ड ने बहुत अच्छे से किया एंड इनको काफी अप्रिसिएशन मिला। लेकिन क्या आपको एक कहानी सुननी है? मैंने आपको कहा था पिछले, पिछले वीडियो में कि रदरफोर्ड की किस्मत खराब थी। पहले इतना नोट कर लो, इतना नोट करो। वैसे आपको मेरे नोट्स में ये सारी बातें लिखी हुई मिल जाएंगी, जो अगर आपने Google Play Store से Gravity Circle app download करके अगर आप लोगों ने देखा होगा तो इसके अंदर आपको ये चीज़ मिल जाएगी। तो रदरफोर्ड की बुरी किस्मत की कहानी क्या है मैं आपको समझाता हूं, पर पहले आगे एक चीज़ और बता देता हूं। रदरफोर्ड ने एक चीज़ और सोची कि इतना भयंकर पॉजिटिव चार्ज क्या इस इलेक्ट्रॉन को खींच के, क्या इस इलेक्ट्रॉन को खींच के अपने से चिपका नहीं सकता? घूमने क्यों देगा भाई, ये तो बहुत ताकतवर है, तो ये इलेक्ट्रॉन को खींच के खुद से जोड़ लेगा। तो यहां पर हमको रदरफोर्ड ने एक इंपॉर्टेंट बात बताई कि अगर इस पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस के आसपास अगर इलेक्ट्रॉन घूम रहा है तो नो डाउट एक सर्कुलर पाथ में अगर घूम रहा है तो नो डाउट इस इलेक्ट्रॉन को अंदर की तरफ एक फोर्स अट्रैक्ट कर रहा होगा। इस फोर्स को <clears throat> कूलम्बिक फोर्स या सेंट्रीपिटल फोर्स बोला जाता है, कूलम्बिक फोर्स या सेंट्रीपिटल फोर्स बोला जाता है। लेकिन फिजिक्स ये मानता है कि जब कभी भी एक oppositely charge particle spherical path में घूमता है तो उसको एक इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगता है, जिसको आप लोग फिजिक्स में सूडो फोर्स के नाम से पढ़ोगे, और इस सूडो फोर्स को सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी कहा जाता है। तो इसको एक equal and opposite centrifugal force बाहर की तरफ लग रहा होगा। दैट मींस एक इलेक्ट्रॉन को जितना सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है उतना ही सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा होगा। तो जितनी ताकत से इसको न्यूक्लियस अंदर खींच रहा होगा उतनी ताकत से इसको एक अपोजिट फोर्स बाहर खींच रहा है। इस वजह से ना तो ये अंदर जाके टकराता है और ना तो ये बाहर फिक जाता है, और इस वजह से ये एटॉमिक मॉडल स्टेबल रहता है। ये कहना था रदरफोर्ड का। बहुत मेहनत करी यार, बहुत मेहनत करी, बहुत सोचा इस मॉडल को लेकर, कॉन्फ्रेंस में गए, दुनिया के सामने बताने की कोशिश करी कि सर मैंने बहुत मेहनत करी है, एटॉमिक मॉडल प्रपोज करा है, जे जे थॉम्सन का जो एटॉमिक मॉडल था वो बकवास था, मेरा alpha scattering experiment and alpha scattering model of atom ज़्यादा बेटर है, प्लीज़ ज़रा इसको देखो। देखा, सबने सुना, बहुत तारीफ करी, लेकिन प्रपोज होते ही 15 मिनट के अंदर अंदर ये मॉडल फेल हो गया। विद इन 15 मिनट्स इतना अच्छा मॉडल इतनी मेहनत के बाद फेल हो गया, ऑन द स्पॉट फेल हो गया, बनते ही मार्केट में आते ही फेल हो गया। जहां पर जे जे थॉम्सन का मॉडल सालों साल चला, एक बकवास सा तरबूज खाने के चक्कर में, खीर खाने के चक्कर में इतना एक मॉडल दे दिया और वो सालों साल चला, इतनी मेहनत के बाद भी बेचारे रदरफोर्ड का मॉडल फेल हो गया ऑन द स्पॉट। स्टेज पर ये पूरा एक्सपेरिमेंट करके, पूरा एक्सपेरिमेंट बता के, मॉडल प्रपोज करके, अपने लिए तालियां बजवा के फेल हो गया। अब क्यों फेल हो गया अगले लेक्चर में सीखेंगे। तो दैट्स ऑल फॉर दिस, इतना जरूर नोट कर लेना। अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, have a good day guys.